ओम नमः शिवाय फ्रेंड्स, navratri शुभारंभ की हार्दिक शुभकामनाएं। नौ दिन नौ व्रत की recipes और नौ कहानियों की श्रृंखला में आज पहले दिन हम माँ शैलपुत्री की अद्भुत कहानी भी सुनेंगे और चटपटी Recipe भी देखेंगे sabudaanekikhichdi की। पहले मैं फटाफट आपको sabudaanekikhichdi की Recipe बता देती हूँ, आप उसे video पर देखते रह सकते हैं और उसके बाद मैं आपको कथा भी सुनाऊंगी। तो sabudaanekikhichdi के लिए हम दो कप साबूदाने को अच्छी तरह से धो करके दो घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे। और इस खिचड़ी के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू, हरी मिर्च, टमाटर और धनिया पत्ता। इन सबको हम अच्छी तरह से धो करके छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। अब सबसे पहले हम तेल या घी, रिफाइन, जो भी आप व्रत में खाते हैं, मैं यहाँ घी इस्तेमाल कर रही हूँ, उसे गरम करेंगे। मूंगफली को उसमें अच्छी तरह से भून लेंगे और उसे वापस बाहर निकाल लेंगे। अब हम जीरा के तड़का लगाएंगे और इसमें आलू, हरी मिर्च, टमाटर और ये सब कुछ डालकर पाँच मिनट तक इसे ढककर सौते करेंगे, पकने देंगे। व्रत में इस्तेमाल होने वाले मसालों का हम यहाँ एडिशन करेंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, भुने जीरे का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और व्रत का नमक। इन सबको मिलाने के बाद हम फिर से दो मिनट इसे चलाएंगे और ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद हम हमारे साबूदाना जिसे हमने फूलने के लिए रखा था उसे दबाकर देख लेंगे कि वो अच्छी तरह से फूल चुका है या नहीं। जनरली दो घंटे में साबूदाना फूल जाता है। और उसके बाद इस साबूदाने को हम इसमें ऐड करेंगे। इसे पाँच मिनट चलाएंगे और उसके बाद एक ग्लास पानी ऐड करेंगे। अगर ज़रूरत महसूस हो तो यहाँ पर आप थोड़ा सा और व्रत का नमक ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से चलाने के बाद एक मिनट बाद गैस ऑफ कर दीजिए। इसमें भुने हुए मूंगफली के दाने जो हमने भून कर रखे थे वो ऐड कीजिए, हरी धनिया के पत्ते ऐड कीजिए और आपकी चटपटी sabudaanekirecipe खिचड़ी वाली बिल्कुल ही तैयार है। आप माता रानी को bhog में और क्या-क्या बना कर देते हैं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अब बारी है माता शैलपुत्री की अद्भुत कहानी की। navratri के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा में सभी नदियों, तीर्थों और दिशाओं का आवाहन किया जाता है। पहले से लेकर आखिरी दिन तक navratri की पूजा में कपूर का इस्तेमाल बेहद शुभ माना गया है। कहते हैं माँ दुर्गा की पूजा में कपूर के इस्तेमाल से उनकी विशेष कृपा भक्तों को प्राप्त होती है। तो आइए अब हम कहानी भी शुरू करते हैं।
माँ शैलपुत्री सती के नाम से भी जानी जाती हैं। इनकी कहानी इस प्रकार है। एक बार राजा प्रजापति दक्ष ने यज्ञ करवाने का फैसला किया। इसके लिए उन्होंने सभी देवी देवताओं को निमंत्रण भेज दिया, लेकिन भगवान शिव को नहीं, क्योंकि देवी सती ने उनकी मर्जी के विरुद्ध जाकर भगवान शिव से विवाह किया था, इसलिए वो उनसे नाराज़ थे। पर देवी सती को लगा कि उन्हें भी निमंत्रण जरूर आएगा और वो निमंत्रण के लिए बेचैन थी। फिर उन्होंने भगवान शिव से कहा कि हम भी चलते हैं, लेकिन भगवान शिव ने कहा हमें निमंत्रण नहीं आया है और इसलिए वहाँ जाना उचित नहीं होगा। पर देवी सती नहीं मानी और बार-बार यज्ञ में जाने का आग्रह करती रही। सती के न मानने की वजह से शिव को उनकी बात माननी पड़ी और अनुमति भी देनी पड़ी। सती जब अपने पिता प्रजापति दक्ष के यहाँ पहुंची तो देखा कि कोई भी उनसे आदर और प्रेम के साथ बातचीत नहीं कर रहा। उनकी बहनें उनका उपहास उड़ा रही हैं। सती के पति भगवान शिवजी को भी तिरस्कृत किया जा रहा है। स्वयं दक्ष ने भी अपमान करने का मौका न छोड़ा। ऐसा देखकर उन्होंने उसी यज्ञ में खुद को स्वाहा कर दिया और प्राण त्याग दिए। भगवान शिव ने इन सब से दुखी होकर गुस्से की ज्वाला में उस यज्ञ को ध्वस्त कर दिया। इसी सती ने फिर हिमालय के यहाँ जन्म लिया और वहाँ जन्म लेने की वजह से इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। शैल मतलब पत्थर, पाषाण, पाषाण देव की पुत्री। माँ शैलपुत्री का वास काशी नगरी वाराणसी में माना जाता है। वहाँ शैलपुत्री का एक बेहद प्राचीन मंदिर है, जहाँ दर्शन करने से भक्तजनों की मुरादें पूरी होती हैं। तो ये थी शैलपुत्री माता की अद्भुत कहानी। उम्मीद है आपको ये कथा भी पसंद आई होगी और रेसिपी भी आपको पसंद आई होगी। कल नवरात्रि के दूसरे दिन हम माता ब्रह्मचारिणी की अद्भुत कहानी के साथ एक और चटपटी रेसिपी के साथ फिर से आएंगे। आप भी माता रानी के दरबार में हाजिरी लगाने ज़रूर आना और कमेंट में आपके अगर कोई भी प्रश्न या सुझाव है तो उन्हें ज़रूर बताना। तब तक के लिए जय माता दी। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में पूजा की तिथि मुहूर्त भी ज़रूर देखिएगा। जय माता दी।